Assalamualaikum आप सभी को, मैं Saima Khan मेरे इस चैनल Saima Ke Dastarkhan me aap sabhi ka Welcome karti hun। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए चना दाल के पकौड़ों की रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चना दाल ले लेंगे। तो एक डिश में हम तीन कटोरी चना दाल ले रहे हैं। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से जितना ज़्यादा या कम आप लोगों को बनाना हो आप लोग ले सकते हैं। मैंने तीन कटोरी चना दाल लिया है। तो ये देखिए, ये हमने तीन कटोरी चना दाल ले लिया है। अब इसके बाद हम इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो इसे हमें पानी से बहुत अच्छे से वॉश कर लेना है। तो ये तो ये अच्छे से वॉश हो चुका है। अब हम इसमें पानी डाल के इसे लगभग चार से पाँच घंटा के लिए भिगा के रख देंगे। तो ये हमारा चना दाल बहुत अच्छे से भीग चुका है। आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छे से फूल चुका है ये भीग के। अब इसके बाद हम इसके कुछ मसाले निकाल लेते हैं। तो ये हमने पाँच हरी मिर्च, दस से बारह लहसुन की कली और डेढ़ इंच का टुकड़ा हमने अदरक का ले लिया है और इन तीनों को हम चना के दाल में डाल के हम इसे पीस लेंगे। और ये हमने चार मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक बारीक काट के रख लिया है। इसे हम जब हम दाल पीस लेंगे इसके बाद हम ऊपर से इसे डालेंगे। और ये कुछ हमने धनिया की पत्तियों को बारीक काट के रख लिया है, इसे भी हम ऊपर से डालेंगे। तो ये हमने दाल को बहुत अच्छे से पीस लिया है, आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छे से पिसा चुका है। ये देखिए बहुत अच्छे से इसे हमने पीस के रख लिया है। अब इसके बाद हम इसमें कटे हुए बारीक प्याज और कटा हुआ बारीक धनिया जो हमने काट के रखा था उसे हम इसमें डाल दिए हैं। और इसके बाद हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। हम इसमें वन टीस्पून भर के नमक डाले हैं और इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा बैटर बहुत अच्छे से मिल चुका है, आप लोग देख सकते हैं। अब इसके बाद एक कढ़ाई में हम अच्छे से ऑयल गर्म कर लेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। गैस के फ्लेम को हम मीडियम में कर देंगे और एक एक करके हम इस इसे डालते जाएंगे। पकौड़ों को हम एक एक करके इसमें डालते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हमें इसे पलटते हुए अच्छे से सभी तरफ से अच्छे से फ्राई करना है। ये देखिए इस तरह से इसे हम पलटते हुए अच्छे से चलाते हुए फ्राई करेंगे।
तो ये हमारा चना दाल का पकौड़ा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है, बहुत ही क्रिस्पीदार नज़र आ रहा है ये, आप लोग देख सकते हैं। तो इसे हम अब निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी सभी पकौड़ों को अच्छे से फ्राई करके हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारा चना दाल का पकौड़ा बहुत अच्छे से बन के रेडी हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पीदार नज़र आ रहा है ये। हम इसे टमाटर की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली ये रेसिपी है। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। अगर आप लोग मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, मेरे सभी वीडियोस को लाइक कर दीजिए, मेरे सभी वीडियोस पे कमेंट कर दीजिए
और मेरे सभी वीडियोस को शेयर कर दीजिए। Thank you. अल्लाह हाफिज़।